हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? तो आज मीटर सेतु के बारे में आपको समझना है। क्वेश्चन कैसे आता है, मीटर सेतु की सहायता से अज्ञात प्रतिरोध ज्ञात करने की विधि का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के आधार पर कीजिए। चार ही शीर्षक पूछा जाता है। पहला आपका है नामांकित चित्र, ठीक है, सूत्र की स्थापना, प्रेक्षण सारणी और सावधानियां। देखिए प्रेक्षण सारणी और सावधानियां भी इजी है, बहुत इजी है, मात्र आपको दो चीज़ों पे फोकस करना है, चित्र बनाते बनना चाहिए और सूत्र की स्थापना ज्ञात करते, ठीक है ना। तो दो चीज़ें आपको आना चाहिए, आप आसानी से बिल्कुल इसमें बराबर नंबर है। चार नंबर क्वेश्चन पूछा जाता है, चार टॉपिक दिया रहता है कि नामांकित चित्र बनाओ, प्रेक्षण सारणी बनाओ, सूत्र की स्थापना और सावधानियां। क्लियर? तो आपको चित्र बनाना ये चीज़, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने डायग्राम पूरा विधिवत बना रखी है, इसको आपको पहले समझना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले देख लेते हैं मीटर सेतु है क्या। तो मीटर सेतु व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित एक ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध अथवा उसके पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात किया जा सकता है। कुल मिलाकर के मीटर सेतु एक उपकरण है जिसकी सहायता से हम प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोध किसी चालक तार का फाइंड करते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको लिखना है। तो मीटर सेतु के बारे में डेफिनेशन लिख लीजिए कि मीटर सेतु एक प्रकार का उपकरण है जिसकी सहायता से हम किसी भी चालक तार का प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात किया जा सकता है या ज्ञात करते हैं। क्लियर? ये चीज समझ गए। अब आपको मेन रूप से समझना है डायग्राम। तो ये डायग्राम आपके पास जो है इसमें चार प्रतिरोध हैं। मैं आपको क्रम से समझा रहा हूं, तरीके आपको समझना है कि जैसे यहाँ पर एक आर एस दिख रहा है, यहाँ पे पी और क्यू है। पहले आपको समझना है, इसको लिखना नहीं है, समझना है कि जैसे आपके पास यहाँ से ए और सी, ये टोटल स्केल कितना है 100 सेंटीमीटर। यहाँ पर भी एक चालक तार लगा हुआ है, ठीक है ना, जिसकी लंबाई कितनी है 100 सेंटीमीटर। इस स्केल की लंबाई 100 सेंटीमीटर है। अब थोड़ा सा कुछ चीजें समझना है। मैं मान के चलता हूं ए से बी तक, यहां से यहां तक की लंबाई मान के चलता हूं स्टूडेंट, यहां तक ये एल है। तो आप ही बताएं यहां से यहां तक कितना होगा। यहां से यहां तक टोटल 100 है, 100 में एल घटा देंगे, 100 माइनस एल होगा, होगा कि नहीं होगा? मतलब बी से सी के बीच की दूरी 100 माइनस एल मतलब लंबाई, और ए से बी की लंबाई एल है। तो ए और बी के बीच प्रतिरोध मान के चलता हूं पी है, बी और सी के बीच जो प्रतिरोध है एक्स क्यू है, एम एन के बीच जो यहाँ पे खाली स्थान रिक्त स्थान, इसमें जो आर भी जुड़ा हुआ है, है ना, तो यहाँ पर जो प्रतिरोध बॉक्स जुड़ा हुआ उसका प्रतिरोध आर है। और जिस चालक तार का हमें प्रतिरोध निकालना है तो एक्स वाई जो गैप है इसके बीच हम इसको जोड़कर रखते हैं, मतलब हमें एस का प्रतिरोध निकालना है या विशिष्ट प्रतिरोध निकालना है। ये चीजें आपको समझना है, ठीक है।
जो स्केल है वो 100 सेंटीमीटर का है तथा ए और सी ये आपके पास एक विकर्ण है। जानते हैं व्हीटस्टोन सेतु सिद्धांत में क्या होता है, एक चतुर्भुज की आकृति बनती है जिसमें चार प्रतिरोध होते हैं। तो चतुर्भुज की आकृति जैसे यहाँ से मैं मान के चलता हूँ, ये एक दो तीन और ये ऊपर से एक भुजा, तो कुल मिलाकर चतुर्भुज बन जाता है। जैसे ए बी सी डी चतुर्भुज है, उसी सिद्धांत पे काम कर रहा है। चीजें समझे, एक भुजा यहाँ से यहाँ तक, एक भुजा यहाँ से यहाँ तक, एक भुजा यहाँ से यहाँ तक, एक भुजा, इसके दो विकर्ण है, एक बी डी और ए सी। तो ए सी में अपन एक सेल जोड़ देते हैं और कुंजी जोड़ देते हैं, और बी डी में अपन यहाँ पर एक धारा मापी जैसे गैल्वेनोमीटर जोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो ये जी दो जो है धारा मापी है। तो इतना समझ गए जो मैं समझा रहा हूँ कि चार प्रतिरोध पी क्यू आर एस है, ठीक है ना। एस क्या है, जिसका हमें प्रतिरोध निकालना है, जो एक्स वाई गैप में है। ये जो आपके पास एक स्केल है जो कि 100 सेंटीमीटर का है, ए बी की यदि लंबाई एल है तो बी सी की लंबाई कितनी हो जाएगी, 100 माइनस एल हो जाएगी। ये हो गया डायग्राम, और हमको एस का मान निकालना है। क्योंकि ये व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित है, इसलिए हम व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत का लगाएंगे, ठीक है ना। तो चीजें समझें, बिल्कुल बेसिक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे आपको करना मेन जो सूत्र की स्थापना। ये डायग्राम आप समझ गए, डायग्राम थोड़ा समझ लेना कि क्या करना क्या नहीं करना, ठीक है। मेन है सूत्र की स्थापना। डायग्राम एक बार यदि आप बनाएंगे तो ऑटोमेटिक आपसे बन जाएगा, स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं। चलिए सूत्र की स्थापना करेंगे तो थोड़ा सा आपको लिखना है कि मीटर सेतु व्हीटस्टोन सेतु परिपथ के ही समान है, ये पहले मैंने बता दिया। तार एसी के एबी भाग का प्रतिरोध पी तथा बीसी भाग का प्रतिरोध क्यू है, जो कि मैंने समझाया। ये आपके पास तार, यहाँ पे एक चालक तार लगा हुआ है जिसमें एक मापक भी लगा हुआ है, सेंटीमीटर यहाँ पर देख सकते हैं। तो ए से सी के बीच जो एबी का प्रतिरोध है पी है और बीसी का प्रतिरोध क्यू है। इतना क्लियर, ये मैंने पहले समझा दिया। आगे देखिए, एडी के बीच प्रतिरोध बॉक्स का प्रतिरोध कैपिटल आर है तथा सीडी के बीच अज्ञात प्रतिरोध एस होता है। यहां पर समझे, इसकी मैं बात कर रहा हूं कि जो एडी के बीच ये प्रतिरोध बॉक्स है इसका प्रतिरोध आर है और अज्ञात ये जो एक्स वाई के बीच जो गैप है यहाँ पर एस है, तार है, जिसकी हमें प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात करनी है। इतना क्लियर हो गया। यदि आपसे इतना बन गया तो आसानी से आगे बन जाएगा। देखिए मैं मान के चलता हूं कि जैसे आपके पास ये चालक तार है, ये चालक तार है, तो एकांक लंबाई पर, चालक तार के एकांक लंबाई पर प्रतिरोध में मान के चलता हूं एक्स। तो मैं यहां से आपसे कहूं कि ए बी का मान एल और बी सी का मान 100 माइनस एल, तो कोई दिक्कत तो नहीं है ना, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, यहां पे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं ए बी बराबर यदि मैं कहूं तो एल सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं, मैंने मान के चला है, ठीक है। और यदि बी सी बराबर कहूं तो टोटल है 100, तो 100 में हम एल को घटा देंगे तो 100 माइनस एल सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहां पर समझिएगा, माना, माना कर लीजिए, माना प्रति एकांक, प्रति एकांक लंबाई, प्रति एकांक लंबाई पर प्रतिरोध कितना है, मान के चलते हैं प्रतिरोध x है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, एकांक लंबाई पर आप डायग्राम में समझिए, ए बी के एकांक लंबाई पर प्रतिरोध x है, तो टोटल लंबाई L है, तो ए बी का कुल प्रतिरोध P है, तो P किसके बराबर हो जाएगा, XL के बराबर हो जाएगा। तब हम कह सकते हैं स्टूडेंट P बराबर जो है XL है, क्योंकि L लंबाई के एकांक लंबाई का प्रतिरोध कितना है, X है, तो टोटल जो प्रतिरोध हो जाएगा XL के बराबर होगा, ठीक है। इसी प्रकार Q का जो है लंबाई टोटल कितना, 100 माइनस एल है, तो X इंटू सौ माइनस एल हो जाएगा। क्यों, टोटल लंबाई 100 माइनस एल है और एकांक लंबाई पर प्रतिरोध जो है कैपिटल एक्स है, सॉरी स्मॉल एक्स है, तो हमने दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया। इतना क्लियर हो गया। अब अब कुछ भी नहीं करना है, व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत लगा देना बस। व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत से, सेतु के सिद्धांत से व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत क्या कहलाता है, P बटे Q बराबर स्टूडेंट R बटे S। R बटे S, हमने P का मान क्या कहा, XL, और ये हो गया 100 माइनस एल इंटू एक्स बराबर आर बटे एस। अब देखिए एक्स से एक्स क्या हो गया कैंसिल, तो आपका बचा एल बटे सौ माइनस एल बराबर आर बटे एस। हमें एस का निकालना है तो एस को पक्षांतर कर दो, ये नीचे ऊपर जाएगा तो आर इंटू सौ माइनस एल और ये जो एल है वो नीचे जाएगा। बस यही सूत्र की स्थापना है। क्लियर, ये आ गया। एस का तो हमें निकालना था विशिष्ट प्रतिरोध, बस यही है सिद्धांत, मतलब ये सूत्र की स्थापना और सिद्धांत, और ये बिल्कुल इजी है। यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा आ, समझें कि जो P है प्रतिरोध है, किसका है, ए बी, ए बी का प्रतिरोध है, है ना, ए बी का प्रतिरोध है P, लेकिन एकांक लंबाई का प्रतिरोध X है, तो टोटल लंबाई L का, L का टोटल कितना हो जाएगा, XL हो जाएगा। इसी प्रकार Q जो है BC का प्रतिरोध है, अब BC का प्रतिरोध सौ, सॉरी लंबाई सौ माइनस एल है और एकांक लंबाई का प्रतिरोध X है, तो टोटल प्रतिरोध X इंटू सौ माइनस एल हो जाएगा। क्लियर, तो ये चीज समझ में आ गया, सूत्र की स्थापना आप समझ जाएंगे। अब चलिए बनाते हैं सारणी, क्योंकि प्रेक्षण सारणी भी आपसे बनना चाहिए, पेपर में पूछा जाता है। तो ये रहा है आपका प्रेक्षण सारणी। प्रेक्षण सारणी का मतलब ये है कि पहले क्रमांक हम कितने बार ये प्रैक्टिकल कर रहे हैं, मतलब प्रयोग कर रहे हैं, एक दो तीन चार पांच बार, जितने बार में हमको करना है, ठीक है। ये ज्ञात प्रतिरोध रहेगा जो आर है, प्रतिरोध बॉक्स का रहेगा। लंबाई मानकर चलें कितना लंबाई है, ठीक है, ये ए बी के लिए है, ए बी के लिए, ठीक है ना, डायग्राम से आप समझें ए बी के लिए, और ये आपका जो है ये बी सी के लिए है, ठीक है, और ये टोटल जो आपका फाइंड आंसर जो आएगा, क्लियर। तो ये डायग्राम से मान के चलेंगे तो कि इस प्रतिरोध बॉक्स का जो प्रतिरोध कितना है, फिर यहाँ पर P का मान कितना है, यहाँ पे लंबाई कितना है, यहाँ से यहाँ तक कितना लंबाई, इसको इधर इधर जॉकी के तार को इधर हम खिसका सकते हैं। ये प्रैक्टिकल पे ही आपको सब विधिवत समझ में आएगा।
वैसे तो यहाँ पर सिर्फ आप पेपर के एग्जाम के मतलब हिसाब से आप पढ़ रहे हैं, तो ये हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। अब इसकी जो सावधानियां हैं, सावधानियां आपको यहाँ पर मैं लिख के बता देता हूँ। सावधानियों में होना क्या चाहिए, सबसे पहली बात तो जितने भी इसके प्लग्स हैं वो अच्छी तरह से क्या होना चाहिए, है ना, आ, कसे हुए होने चाहिए। और जब भी हम प्रैक्टिकल करें तो सावधानी पूर्वक करना चाहिए, मतलब आसानी से करना चाहिए, जो कि कोई तार को रगड़ते हुए नहीं चलाना चाहिए। ये कुछ फैक्ट हैं, आपको दो सावधानियां याद करना, ठीक है ना, कि प्रतिरोध बॉक्स के सभी प्लग या संयोजक अच्छी तरह से कसे होने चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, तो आप भी लिख लीजिए इसको। प्रतिरोध बॉक्स के सभी प्लग्स अच्छी तरह से संयोजक जो है अच्छी तरह से कसे होने चाहिए, है ना। दूसरा, परिपथ के सभी सॉरी परिपथ में तभी धारा प्रवाहित करना चाहिए जब प्रेक्षण ज्ञात करना हो, जब मान हमको फाइंड करना हो तब हमको ये चीज़ करना चाहिए। और आपको लिखना है तो लिख सकते हैं कि जो संयोजक तार के सिरे हैं, है ना, उसको रेत माल कागज या रेत मार पड़ते हैं, है ना, कागज से साफ कर लेना चाहिए। मतलब जो लकड़ी का जो पृष्ठ है वो साफ होना चाहिए। और धारा मापी की सुरक्षा के लिए उसके साथ शंट का प्रयोग करना चाहिए। शंट आगे है, मैं बताऊंगा शंट क्या एक प्रकार के प्रतिरोध का ही रूप है जिससे परिपथ नष्ट नहीं होता। क्लियर? तो शंट भी पढ़ाऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो इस प्रकार से दो आप याद कर लो, और वैसे भी आसान है, बन जाना चाहिए, ठीक है। तो आज का जो metre Setu ka Siddhant है, केवल मैं उतना ही पढ़ाया हूँ जितना पेपर में लिखना है आपको, ठीक है। मीटर सेतु में संभावित त्रुटियां, इनके निवारण, ये सब चीज़ नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि कई लोग कमेंट करते हैं कि सर आप पेपर के हिसाब से पढ़ाइए, ठीक है। तो पेपर के हिसाब से मैंने पढ़ाया हूँ, पढ़ाया। आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, और जिनको भी नोट्स लेना है तो nine six eight five two nine nine one four nine पर कंटेक्ट कर सकते हैं। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, लो कॉस्ट पर आपको पूरा पीडीएफ नोट्स दिया जाएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।